हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूँगी आपके साथ मटर का निमोना या मटर का झोर्स कह सकती है उसकी रेसिपी पर कुछ बहुत ही अलग तरीके से बनाने वाली हूँ। एक वीडियो ऑलरेडी मैंने आपके साथ शेयर की है मटर के निमोने की रेसिपी की। आप उसको चाहे तो आप देख सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी या डायरेक्टली आप मेरे यूट्यूब पेज पर भी जाकर देख सकते हो। तो चलिए इसको बनाना शुरू करती हूँ। उसको बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल डाला है और यहाँ पर मटर को थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर जितना भी मटर आपको बनाना हो, जितनी भी क्वांटिटी बनानी हो, आप उतना मटर ऐड करो। तो यहाँ पर इसको थोड़ी देर आपको भून लेना है अच्छे तरीके से हाई फ्लेम पर, जब तक मटर का बिल्कुल कच्चापन जो होता है ना वो निकल जाए। तो इसीलिए ये वाला प्रोसेस फॉलो करती हूँ। तो यहाँ पर मटर भुन गया था तो इसको ग्राइंडर में ऐड किया और एकदम दरदरा सा पीस लेना है। तो चलिए मसालों के लिए मैंने यहाँ पर लहसुन की कलियाँ, प्याज और साबुत लाल मिर्च लिया है, थोड़ा सा अदरक लिया है। तो इसे भी अच्छी तरीके से भून लेंगे हम। इसे बहुत ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, एकदम शैलो फ्राई करना है हमें। तो ये देखिए मटर को भी मैंने दरदरा सा पीस लिया है, बिल्कुल इस तरीके से हमें पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक महीन हमें नहीं करना, स्मूथ पेस्ट नहीं बनाना। तो ये देखिए प्याज भी यहाँ पर हमारा शैलो फ्राई हो गया है। तो इसे भी हम ग्राइंडर में पीस लेंगे, एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे इसका। तो यहाँ देखिए पेस्ट बिल्कुल फाइन रेडी है और यहाँ पर दरदरा सा मटर भी रेडी है। तो यहाँ कढ़ाई गर्म करते हैं और इसमें फ़ोरन में ऐड किया है जीरा, थोड़े से मेथी के दाने। अब इसके बाद यहाँ पर मैंने आधा प्याज लिया था, उसको स्क्वायर में कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा प्याज नहीं डालना क्योंकि ऑलरेडी हमने मसाले में प्याज यूज़ किया है। तो बस फ़ोरन के लिए मैंने थोड़ा सा डाला, एक तेज़पत्ता यूज़ किया है और इसको हल्का सा भून लूँगी, थोड़ा सा रेड होने दूँगी इसको। तो ये देख सकते हो आप मटर का निमोना ही है, पर इसको आज आ, मैं अलग तरीके से बना रही हूँ। तो इसकी दो रेसिपी हो गई, दोनों ही बेहतरीन लगती है खाने में। तो यहाँ पर मैंने पीसे हुए मसाले को ऐड कर दिया है और इसे भी कुछ सेकंड्स भूनूंगी। आप मेरी दोनों ही रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च जाएगा कलर के लिए, थोड़ा सा हल्दी पाउडर जाएगा। अब इसके बाद इसमें जाएगा गोलकी, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर और इन सब मसालों को भी अच्छे तरीके से कुछ देर भूनेंगे। उसके बाद तो इसमें लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी। लहसुन तो ऑलरेडी हमने इसमें डाला है, पर थोड़ा सा इसमें और ऐड करूँगी फ्लेवर के लिए। तो यहाँ पर मैंने दो तरीके का लहसुन का पेस्ट बना के रखा है, एक लहसुन और हरी मिर्च का और यहाँ एक लहसुन, धनिया और साबुत लाल मिर्च का। तो दोनों ही में से थोड़ा थोड़ा सा लूँगी और इसमें ऐड करके इसको एकदम हाई फ्लेम पे भूनूँगी।
ये देखिए, इस तरीके से एकदम भून लेना है हमें मसाले। तो अच्छे से भून के जब तक भून रही है तो थोड़ा सा इसमें यहाँ पर हींग थोड़ा सा ऐड कर देती हूँ। बहुत अच्छी फ्लेवर आती है हींग से। और मसाले एकदम देख रहे हो कितनी परफेक्ट से भुन गई है। तो इसमें दरदरा सा पीसा हुआ मटर भी ऐड कर देती हूँ और इसे भी भूनना है अच्छे से। मटर तो पहले भी हमने फ्राई किया था, पर मसालों के साथ भी इसे बहुत अच्छा सा भूनना है ताकि दोनों में अच्छी सी एकदम कॉम्बिनेशन आ जाए, दोनों ही एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से घुल मिल जाए। तो तब तक आप इसको अच्छे से भूनिए और जब तक देखो कि आप मसाला बिल्कुल कढ़ाई से सेपरेट होने लगा है तो यानी कि मसाला हमारा भुन गया है। तो चलिए इसमें अब गर्म पानी ऐड कर देती हूँ। जैसे कि मैं हर वीडियो में बताती हूँ, कोई भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी हो तो गर्म पानी का ही यूज़ किया करें। टेस्ट तो अच्छी आती ही आती है, कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो इस तरीके से एकदम भून लेना है और पानी ऐड कर देना है और जितनी ग्रेवी रखनी हो ना, बस उतना पानी डाल दो इसमें। तो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा गाढ़ा पसंद है तो मैंने उसी अकॉर्डिंग पानी ऐड किया है क्योंकि हमें इसमें बॉयल भी लाना है। तो आपके घर में आपको जैसा भी पसंद हो सबको, आप उस अकॉर्डिंग रखें ग्रेवी को। तो चलिए अब इसमें थोड़ा सा गरम मसाला जाएगा तो लगभग दो से तीन चुटकी गरम मसाला इसमें ऐड कर दिया है और देखो कितनी बढ़िया से कलर आ जाती है। तो ये देखिए जैसे कि इसमें सारे मसाले को हमने एकदम फ्रेश यूज़ किया है, एकदम फ्रेश बढ़िया सी। तो टेस्ट भी तो उसी अकॉर्डिंग आएगा, बहुत बढ़िया सा। तो यहाँ पर नमक भी ऐड कर दे रहा है यहाँ पर। सब सोच रहे होगे नमक मैंने लास्ट में क्यों डाला, तो जब भी पानी आप डालते हो तो कम ज़्यादा हो सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग अगर अगर आप नमक डालोगे तो आपको भी बैलेंस पता रहेगा कि आपने कितना डाला है, कम ज़्यादा नहीं होता। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड किया है खुशबू और फ्लेवर के लिए। सारी चीज़ें बिल्कुल बैलेंस्ड है। अब यहाँ पर इसको थोड़ा सा ढक देती हूँ लगभग दो से तीन मिनट तक। और यहाँ देखिए एकदम बढ़िया सी हमारा मटर का निमोना बनकर तैयार है। देख रहे हो आप छोटे छोटे से लाल मिर्च के दाने दिख रहे होंगे आप, तो एकदम फ्रेश सा है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो आप इसको गर्मा गर्म चावल के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत पसंद आएगी सबको। और आप मुझे बताना और रेसिपी को फॉलो करना और मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी दोनों में से कौन सी रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत।